दोस्तों चेरे पर कई बड़े-बड़े मोल्स हो जाते हैं जैसे कि इस लेडी में हैं यह वाला मोल हो गया इनके यहां पर नोज के उपर है लिप के ऊपर है और यह वाला इस टैप का मोल हो गया तो यह अगर हम ब्लेड बगरा से काड़ दे या कई बर लोग कोई दवाई तिजाब हो गरा या चुना हो गरा लगा के इसको जलाने की कोशिश करते हैं उससे खड़ा हो जाता है पर महने स्कार बन जाता है अगर आप चाते हैं कि मोल निकल जाए और स्कार ना बने तो आप हमारे प तो अगर आपको इस टाइप की किसी मोल और निकालने की आपको प्रिशान्दी है जरूरत है तो आप हमारे पास आ सकते हैं कोई पेन नहीं होता कोई इसमें ब्लीडिंग नहीं होती कोई जखम नहीं होता आपको हम दिखाएंगे कैसे हम सर्जरी करते हैं और ये रेडियो सद्री है लेजर सद्री होती है तो इससे ना तो ब्लीडिंग होनी है ना आपका कोई जखम होना है और निशान भी नहीं पड़ता है तो ना के बराबर ही है थीक है तो हम इनको शुरू करेंगे, हमने इनका सुन किया हुआ है, इस वज़ा से ये पेन फील नहीं करेंगे, और इसको हम ये देखिए, जैसे ही इसके साथ टच होता है, इसमें से बर्न हो जाता है जिए, और ये जो ब्लैक, पिगमेंट वाला स्कार है न, ये देखो हो गया, ये क्लीर हो जाए, तो आप देख रहे हैं, कि इसमें ना कोई ब्लीडिंग हुई, ना पेशन को पेन हुआ, पेशन काफी कमफ़रेबल है, क्यों भी, कमफ़रेबल हो, जी सर, इदर रिसोल भी, याज अज अगन तो होगी, होगी सर, आज अगन होगी, इदर लिए, कोई नि इसर क्लिनिक, बठिंडर और श्री मुक्ससा पंजाब, हमारी कोई अन्य ब्रांच नहीं है, और अगर आप हमसे कुछ पूछना चाते हैं, तो हमें आप वट्सएप कर सकते हैं, कालना के लिए, काल कई बार हम बीजी होते हैं, तो आपकी कालना उठा पाएं, और हमारा